नमस्कार, मैं Dr. Sunil Trivedi, समन्वयक शिक्षा संस्थान Bundelkhand विश्वविद्यालय Jhansi. आज शिक्षा के क्षेत्र में एमएड की कक्षाओं में रिसर्च मेथोडोलॉजी में जो मेरा टॉपिक है आज का, how to write a research proposal. अनुसंधान के क्षेत्र में अनुसंधान को पूरा करने के लिए प्रपोजल कैसे तैयार किया जाए, इस पर हम लोग आज चर्चा करेंगे। तो जैसा हमने चर्चा किया कि आज का जो हमारा टॉपिक है how to write a research proposal. First of all we will discuss the what is the problem. तो problem, a problem is a question propose for solution. अब सबसे पहली बात यह है कि समस्या की उत्पत्ति कैसे होती है, ओरिजिन ऑफ द प्रॉब्लम। पहला पॉइंट है गैप इन द नॉलेज। जब हमारे ज्ञान के बीच में रिक्तता आ जाए, यानी कि कंटिन्यूअसली जो नॉलेज चल रहा है उसके बीच में गैप हो जाए, तो उस गैप को फुलफिल करने के लिए, भरने के लिए हमारे, अ, जो बीच में जो है वो समस्या उत्पन्न होती है और उस समस्या को, का समाधान ढूंढने के लिए हमें अनुसंधान कार्य करना पड़ता है। दूसरा पॉइंट है नॉट एक्सप्लेनिंग द फैक्ट। जब अनुसंधानकर्ता के सामने किसी भी फैक्ट को एक्सप्लेन करने में कठिनाई आ रही होती है तो उस समय हमारे सामने प्रॉब्लम क्रिएट होती है, समस्या उत्पन्न होती है, तो वहाँ से समस्या को लेकर के हम अनुसंधान का कार्य प्रारंभ कर सकते हैं। तीसरा, कंट्राडिक्टरी ऑफ रिजल्ट। देखिए, कभी-कभी क्या होता है कि जब कोई एक रिसर्च अनुसंधानकर्ता किसी अनुसंधान कार्य को पूरा करता है और उसी अनुसंधान कार्य के क्षेत्र में जब दूसरा कार्य कर रहा होता है, उसको पूरा करके जब दोनों की फाइंडिंग्स निकल करके आती हैं, दोनों का कंक्लूजन निकल करके आता है और दोनों कंक्लूजन के बीच में बड़ा कंट्राडिक्टरी होता है, विषमता होती है, तो फिर से वहाँ पर जो है हमारे सामने एक समस्या उत्पन्न हो जाती है कि इसको सॉल्व करने के लिए हमें अनुसंधान कार्य को कैसे करना चाहिए। तो gap in the knowledge, not explaining the fact, contradictory of result, ये सभी जो है ओरिजिन ऑफ द प्रॉब्लम के सोर्सेस हो सकते हैं। बात करते हैं सोर्स ऑफ द प्रॉब्लम, समस्या के स्रोत क्या हो सकते हैं। तो समस्या के स्रोत में सबसे पहली है सेल्फ एक्सपीरियंस। अनुसंधानकर्ता का जो स्वयं का अनुभव है वो अपने अनुभव के आधार पर समस्या का चयन कर सकता है। रिलेटेड लिटरेचर, अनुसंधान के क्षेत्र में या उस समस्या से संबंधित जो भी साहित्य उपलब्ध है उस साहित्य का अध्ययन करके वो समस्या ले सकता है। डिस्कशन विद द एक्सपर्ट, शिक्षा के क्षेत्र में जो एक्सपर्ट हैं, जो शिक्षक हैं, जो विषय विशेषज्ञ हैं, उनसे कंसल्ट करके, उनसे डिस्कशन करके समस्या का चयन किया जा सकता है। रिलेटेड थ्योरीज, जिस फील्ड में समस्या का चयन करना है उससे संबंधित जो सिद्धांत दिए हुए हैं उन सिद्धांतों का अध्ययन करके समस्या का चयन किया जा सकता है। Discussion with the peer group, हमें जो और अनुसंधानकर्ता उनके साथ पढ़ रहे हैं, रिसर्चर हैं, उनके आपस में ग्रुप डिस्कशन करके समस्या को उत्पन्न किया जा सकता है और समस्या ली जा सकती है। और न्यू टेक्नोलॉजी, वर्तमान समय में शिक्षा के क्षेत्र में नई-नई तकनीकी जो ईजाद हो रही हैं, उन तकनीकी को सही से लागू करने के लिए एक समस्या के रूप में लेकर के अनुसंधान का कार्य आगे किया जा सकता है और प्रपोजल तैयार किया जा सकता है। Characteristics of a good problem, जब अनुसंधानकर्ता किसी समस्या का चयन कर लेता है तो उसमें कौन-कौन सी विशेषताएँ होनी चाहिए, मुख्य रूप से कुछ मेन बातों को ध्यान में अगर रखता है तो एक अच्छी समस्या का चयन उसके द्वारा किया जा सकता है। Problem should be have sound theoretical base, समस्या जिसका चयन उसके द्वारा किया गया है वो थ्योरी और सिद्धांतों पर आधारित होनी चाहिए। अगर वो थ्योरी पर आधारित है तो वो समस्या अच्छी मानी जाती है। It should be new, देखिए प्रॉब्लम सदैव नई होनी चाहिए, लेकिन जो प्रॉब्लम है वो बहुत ज़्यादा नई नहीं होनी चाहिए, क्योंकि फिर उससे संबंधित review of the related literature या ये उपलब्ध नहीं है। तो समस्या प्रयास ये करना चाहिए कि सदैव नई ली जानी चाहिए अनुसंधानकर्ता के द्वारा। Third, it should be significant, समस्या ऐसी हो जो वर्तमान समय में उसकी सार्थकता हो, क्योंकि अनुसंधान कार्य पूरा कर लेने के बाद अगर वो समाज के लिए शिक्षा जगत में वो सार्थक नहीं है, उसकी सिग्निफिकेंट लेवल नहीं है, तो फिर वो समस्या अच्छी नहीं मानी जाती है। It should be researchable, समस्या सदैव ऐसी होनी चाहिए जिसको लेकर के रिसर्च कार्य किया जा सके, अनुसंधान किया जा सके। Related literature should be available, समस्या ऐसी हो जो उससे संबंधित साहित्य उपलब्ध हो, ऐसी समस्या का चयन अनुसंधानकर्ता के द्वारा किया जाना चाहिए। It should be within measurable, समस्या का चयन करते समय इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि उसका सही से मूल्यांकन किया जा सके, उसका मेजरमेंट सही से किया जा सके। Guidance should be available, सबसे बड़ी बात है कि जब हम समस्या का चयन कर लेते हैं और उस समस्या से संबंधित विषय विशेषज्ञ या गाइडेंस हमें विषय विशेषज्ञों का नहीं मिलता है तो वो समस्या एक समस्या बन करके रह जाती है और उसका समाधान निकालने में और हमारे सामने कठिनाई उत्पन्न हो जाती है। समस्या सदैव टाइम के अकॉर्डिंग पूरी करने वाली हो, तो ऐसा ना हो कि समस्या इतनी जटिल हो कि एक लिमिट टाइम में वो समस्या का समाधान या अनुसंधान ना किया जा सके। फाइनेंशियल असिस्टेंस, कहने का आशय ये है कि समस्या विषय के अनुसार उस पर जो कुछ खर्च होने वाला है वो क्या हो, एक रिसर्चर के, अनुसंधानकर्ता के लिमिट में हो, इस प्रकार की समस्या का चयन किया जाना चाहिए। It should be in accordance the researcher's interest. सबसे बड़ी बात यह है कि समस्या अनुसंधानकर्ता के रुचि के अनुरूप होनी चाहिए, क्योंकि समस्या अगर उसके रुचि के अनुरूप नहीं है तब भी अनुसंधान कार्य करने में उसे कठिनाई महसूस होगी। It should be accordance with the researcher's knowledge and availability. सबसे बड़ी बात है कि समस्या का चयन करने के बाद जब अनुसंधान कार्य प्रारंभ किया जाएगा या रिसर्च प्रपोजल तैयार किया जाएगा तो मैक्सिमम वर्क रिसर्च, रिसर्चर के माध्यम से ही पूरा किया जाना है। तो रिसर्चर्स का नॉलेज और उसकी एबिलिटी को ध्यान में रख करके समस्या का चयन किया जाना चाहिए। बात आती है कि four step to be followed in selection of a good research problem. एक अच्छी समस्या का चयन करने के लिए इन चार स्तरों को फॉलो करना आवश्यक होता है। Determination of selections of the area and knowing the field. सबसे पहले अनुसंधानकर्ता को क्या करना चाहिए कि वो क्षेत्र का चयन करे जिस एरिया में उसे रिसर्च किया जाना है, उसको वो जानता हो। दूसरा, सिलेक्शन ऑफ द प्रॉब्लम, समस्या का चयन करे। इवेल्युएशन ऑफ द प्रॉब्लम, समस्या का मूल्यांकन करे। Statement of the problem and defining the problem, और उस समस्या को एक स्टेटमेंट के रूप में प्रॉब्लम को लिखे और फिर उसके जो टर्म यूज किए गए हैं उनको डिफाइन करें। अब जब हम समस्या का चयन कर लेते हैं तो अनुसंधानकर्ता के सामने इस समस्या को एक प्रपोजल के रूप में कैसे प्रस्तुत किया जाए, तो proposal is a sort of blueprint of the research. एक अनुसंधान का छोटा सा नील प्रपत्र होता है प्रपोजल, जो कि पूरे अनुसंधान को एक फ्रेमवर्क प्रदान करने का काम करता है।
रिसर्चर जब प्रपोजल तैयार कर रहा होता है या जब अनुसंधान कार्य प्रारंभ कर रहा होता है तो उसके दिमाग में four things are kept in our mind right preparing the proposal. जब हम किसी प्रपोजल को लिख रहे होते हैं तो हमारे दिमाग में चार बातें आती हैं। पहला point, what we want to do, हम क्या करना चाहते हैं। अनुसंधान कार्य जब हम प्रारंभ करते हैं तो अनुसंधान में प्रश्न जब हम आ, बनाते हैं तो कहते हैं कि जैसे एक उदाहरण दे कि सूरज चमकता है, ये एक समस्या नहीं है, दैट इज यूनिवर्सल ट्रुथ। लेकिन सूरज चमकता है क्यों? जहां पर हम क्वेश्चन मार्क लगा दें, समस्या की उत्पत्ति और अनुसंधान करने का कार्य वहीं से प्रारंभ होता है। सेकेंड है why we want to do, हम इसे क्यों करना चाहते हैं। तो हम क्या करना चाहते हैं, फिर हम क्यों करना चाहते हैं, और हाउ वी डू, हम कैसे करना चाहते हैं। ये प्रपोजल के पहले हमारे दिमाग में बातें आती हैं। और चौथा पॉइंट है व्हाट इज़ द सिग्निफिकेंस, जो हम करने जा रहे हैं उसकी सार्थकता क्या है। क्योंकि अगर सार्थकता स्तर हमें नहीं पता है, वो समाज के लिए सार्थक नहीं है, तो ऐसी समस्या का चयन करके या प्रपोजल बना करके सबमिट करने का कोई मतलब नहीं होता है। सामान्यतया शिक्षा के क्षेत्र में प्रपोजल हम तीन प्रकार से बनाते हैं। पहला, टू हैव ए डिग्री। जब अनुसंधानकर्ता किसी उपाधि को पूरा करने के लिए, जैसे एम एड, पी एच डी, इस उपाधि को पूरा करने के लिए जब वो प्रपोजल तैयार करता है और वो रिसर्च वर्क करना चाहता है तो इससे संबंधित जो है वो प्रपोजल तैयार करता है। तो टू हैव ए डिग्री, जब डिग्री को पूरा करने के लिए वो प्रपोजल तैयार करता है। To have a research project, जब वो कोई रिसर्च प्रोजेक्ट सबमिट करना चाहता है तब भी वो प्रपोजल तैयार करके और इस कार्य को कर सकता है। थर्ड है to have a financial assistance, जब हमें कोई फाइनेंशियल असिस्टेंस करना होता है, बजट पूरा बना करके देना होता है, तब भी जो है हम प्रपोजल जो है सबमिट कर सकते हैं। बात आती है मीनिंग ऑफ द प्रपोजल. तो हमने पीछे की स्लाइड में प्रारंभ में इस बात पर चर्चा कर चुके हैं कि it is just like a blueprint which is generally prepared by research scholar scholar help in directing of the study. Five phases of a good research proposal में पांच पॉइंट मुख्य होने चाहिए, जिसमें पहला पॉइंट है title of study. Research proposal तैयार करने का जो मेन मेजर पॉइंट है वो है title of the study. Title of the study के अंतर्गत सब पॉइंट हैं, आगे हम चर्चा करेंगे।
दूसरा पॉइंट है introduction of the study. Third point है प्रोसीजर ऑफ द प्रोसीजर और design of the study. Third है significance of the study and fifth है रेफरेंसेस और bibliography. Major title of the study. अनुसंधानकर्ता जब टाइटल ऑफ द स्टडी लिखता है तो लिखते समय मुख्य बातों को ध्यान में रखना आवश्यक हो जाता है। Title of the study is nothing that only nomenclature of the topic. जो टाइटल ऑफ द स्टडी है ये कुछ नहीं है, केवल ये नाम देने के लिए, नॉमेनक्लेचर करने के लिए अनुसंधानकर्ता के द्वारा उस प्रकरण को लिया जाता है। दूसरा पॉइंट है title of the study is always presented in sentence form और स्टेटमेंट फॉर्म। अनुसंधानकर्ता को सदैव टाइटल ऑफ द स्टडी को, अ, जो है सेंटेंस फॉर्म या स्टेटमेंट फॉर्म में ही प्रेजेंट करना चाहिए। The words are to be simple and understandable. जितने भी समस्या के क्षेत्र में, समस्या में शब्दों को का प्रयोग किया गया है वो सभी सरल होने चाहिए और वो समझ में आने चाहिए। इस प्रकार का प्रयास अनुसंधानकर्ता के द्वारा किया जाना चाहिए। Title should not be too long, that is not in paragraph form, it should be of 2 और 3 लाइंस। टाइटल ऑफ द स्टडी बहुत लंबा नहीं होना चाहिए, ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। टाइटल ऑफ द स्टडी 2 या 3 लाइन का लिखा जाना चाहिए, इससे बड़ा नहीं होना चाहिए कि कोई, अ, आधा पेज का लिख दिया या पूरा पैराग्राफ भर दिया। तो टाइटल का चयन करते समय, बनाते समय इस बात को ध्यान में रखना आवश्यक हो जाता है। कोई भी अनुसंधानकर्ता अगर, अ, टॉपिक बनाना चाहता है तो एक मैंने एग्जाम्पल दिया है कि I study of teaching competency of prospective teachers in relation to their intelligence, emotional intelligence and achievement motivation. इस तरीके का टाइटल, अ, अनुसंधानकर्ता, अ, बना करके अपना रिसर्च प्रपोजल तैयार कर सकता है। Title is never written in inverted commas. सबसे बड़ी बात है कि जो हम टाइटल तैयार कर रहे हैं अनुसंधानकर्ता को उसे इन्वर्टेड कॉमा में बंद नहीं किया जाना चाहिए। इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि बहुत से लोग यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा लगा देते हैं, तो माय पॉइंट ऑफ व्यू कि title is never written in inverted commas, statement is written in inverted commas. जब हम, अ, आगे रनिंग मैटर में स्टेटमेंट ऑफ द प्रॉब्लम देते हैं तो वहाँ पर हम जो है उसे इन्वर्टेड कॉमा में लिख सकते हैं। इंट्रोडक्शन ऑफ द स्टडी के सब पॉइंट हैं। इंट्रोडक्शन लिखते समय अनुसंधानकर्ता को सबसे पहले बैकग्राउंड ऑफ द स्टडी, इस पॉइंट पर फोकस करना चाहिए। दूसरा मैं पॉइंट पढ़ देता हूँ। दू, दूसरा पॉइंट है emergence of the study, third है justification of the study, fourth है statement of the problem, next है definition of the term use in the problem of the study, objectives of the study, hypothesis of the study, variables of the study and delimitation of the study. ये मेन पॉइंट है। बैकग्राउंड ऑफ द स्टडी को फ्रेम करते समय अनुसंधानकर्ता को क्या ध्यान में रखना चाहिए? तो पहली बात है कि why the researcher is doing that study. जो समस्या का चयन किया है तो अनुसंधानकर्ता इस स्टडी को क्यों करना चाहता है, ये पहला point background of the study में उसे के द्वारा दिया जाना चाहिए। What motivated the researchers to work on the topic, ये जो टॉपिक उसके द्वारा चयन किया गया है, जो ओरिजिन ऑफ द प्रॉब्लम हुई है, वो उस समस्या का चयन करते समय क्यों अभिप्रेरित हुआ, क्यों मोटिवेट है, क्यों करना चाहता है। आप सब लोग जानते हो, you know very well कि motivation is the process of starting, sustaining and regulating activity. तो what motivated the researcher to work on the topic, इस अनुसंधान पर क्यों काम करना चाहता है, ये बैकग्राउंड ऑफ द स्टडी में आना चाहिए। दूसरा पॉइंट है emergence of the problem. What were the concerning issues, factors which the researchers to work on the given topic. इस बात को इमरजेंस ऑफ द प्रॉब्लम या सिग्निफिकेंस ऑफ द प्रॉब्लम में ध्यान में रखना चाहिए। Those factors may include self experience, review of the literature. Emergence of the problem के अंतर्गत जो संबंधित साहित्य का सर्वेक्षण है उसे सही से किया जाना चाहिए, उसके द्वारा कैसे किया गया है और उसके स्वयं के अनुभव क्या हैं, वो इमरजेंस ऑफ द प्रॉब्लम के पार्ट में उसके द्वारा दिया जाना चाहिए। जस्ट जब हम किसी भी समस्या का चयन कर लेते हैं, प्रपोजल तैयार करते हैं, तो उस समस्या को हमें जस्टिफाई करना चाहता, करना पड़ता है कि अनुसंधानकर्ता इस समस्या का चयन क्यों किया है। तो researchers raises certain questions and gives justifications why the study has been taken up. हमें अनुसंधानकर्ता को इस पॉइंट में अपनी समस्या से संबंधित कुछ प्रश्नों को रेस, रेस करना चाहिए और उन प्रश्नों को उठाना चाहिए और उन प्रश्नों का उत्तर पूछना चाहिए, क्योंकि जब तक प्रश्न हम नहीं बनाएंगे हम तब तक अनुसंधान कार्य प्रारंभ नहीं कर सकते हैं।
इसके बाद में चौथे पॉइंट में उसे स्टेटमेंट ऑफ द प्रॉब्लम लिखा जाना चाहिए। तो अनुसंधान के क्षेत्र में जो टॉपिक ऑफ द स्टडी है और स्टेटमेंट ऑफ द प्रॉब्लम है, ये कभी एक जैसा नहीं होना चाहिए। थोड़ा सा हम अंतर बता दें, बहुत ज़्यादा अंतर तो नहीं होना चाहिए, बट क्या है कि हम यहाँ पर उसको थोड़ा सा ज़्यादा क्लियर कर सकते हैं। सपोज दैट मैंने बताया था कि जब अनुसंधानकर्ता ने मान लीजिए टॉपिक लिया है कि I study of teaching competency of prospective teachers in relation to their intelligence, emotional intelligence and achievement motivation. अब इसे स्टेटमेंट ऑफ द प्रॉब्लम के जब लिखना है तो इसमें क्या थोड़ा सा चेंज कर सकता है कि I study of teaching competency of male and female prospective teachers, male and female prospective teachers in relation to their intelligence, emotional intelligence and achievement motivation. Title should be not repeated. Title एक जैसा रिपीट नहीं होना चाहिए। Definition of the term use in the problem of the study. तो जो आप टॉपिक ले रहे हैं उस टॉपिक में जो टर्म आए हैं उनकी डेफिनेशन दिया जाना चाहिए। जैसे इस टॉपिक में teaching competency, intelligence, emotional intelligence, achievement motivation, prospective teachers, ये सभी जो है इनको डिफाइन किया जाना चाहिए। इसको डिफाइन करने के बाद में ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द स्टडी, उद्देश्य, क्योंकि बिना उद्देश्य के अनुसंधान कार्य को हम प्रारंभ नहीं कर सकते हैं। तो समस्या से संबंधित, टॉपिक से संबंधित यहाँ पर उद्देश्यों को लिखा जाना चाहिए। उद्देश्यों के बाद में अगर आवश्यक है तो उससे संबंधित, जैसे मान लीजिए अगर आपका फिलोसॉफिकल रिसर्च है तो वहाँ पर यहाँ हाइपोथेसिस ऑफ द स्टडी बनाने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन आपका एक्सपेरिमेंटल है, डिस्क्रिप्टिव है, तो फिर वहाँ पर हमें हाइपोथेसिस ऑफ द स्टडी तैयार करनी है। तो यहाँ पर हाइपोथेसिस लिख, लिखा जाना चाहिए। हाइपोथेसिस अपने आप में बड़ा चैप्टर है, ये आगे चर्चा की जाएगी। फिर वेरिएबल ऑफ द स्टडी, उसमें डिपेंडेंट वेरिएबल हैं, इंडिपेंडेंट वेरिएबल हैं। इंडिपेंडेंट वेरिएबल को भी यहाँ पर डिफाइन किया जाना चाहिए और इंटरवेइंग कुछ वेरिएबल्स होते हैं, उन वेरिएबल्स को भी दिया जाना चाहिए। लास्ट में इसमें अनुसंधानकर्ता को डिलिमिटेशन ऑफ द स्टडी के विषय में बात की जानी चाहिए, क्योंकि अनुसंधान जब प्रपोजल तैयार करते हैं तो अगर हम उसका परिसीमांकन नहीं करेंगे तो रिसर्च एक सही डायरेक्शन में नहीं चलेगी। तो उसमें रीजन क्या लिया हुआ है, the study will be confined to the area of the Bundelkhand region Jhansi. अगर हम बुंदेलखंड के क्षेत्र में कोई रिसर्च कार्य करना चाहते हैं तो हम इसको डिलिमिट कर सकते हैं। The prospective teachers pursuing one year teachers training program under the various college of Bundelkhand university Jhansi. तो यहाँ पर हमारा इस समय two year teachers training program चल रहा है, तो हम यहाँ पर इसको इस तरीके से डिलिमिट कर सकते हैं। प्रोसीजर और डिजाइन ऑफ द स्टडी, जब हमको यहाँ पर उसकी डिजाइन देनी होगी कि it is the operational aspect to the research things to be the mention in this part of proposal. Method of the study, design of the study, tools and their justification, sample, its size and methods of selection, statistical techniques, ये सभी पॉइंटों को वहाँ पर देना चाहिए। और कौन सी टेक्निक हम यूज करेंगे, सांख्यिकी प्रविधियाँ जब हम डेटा कलेक्शन के बाद में लगाएंगे तो, अ, कौन सी होंगी, टूल्स हमारा क्या होगा, क्वेश्चनायर यूज करेंगे, अ, रेटिंग स्केल यूज करेंगे, इंटरव्यू लगाएंगे। तो अकॉर्डिंग टू द, अ, जो, अ, टॉपिक है उस टॉपिक के हम जो है यहाँ पर टूल्स का सिलेक्शन कर सकते हैं। इसके बाद में मेथड ऑफ द स्टडी में what method will be adopted to the context to the study, a brief introduction of the method will be given. For example, for the study taken will shall use, uh, causal comparative method under descriptive survey method. Design of the study में एक्सपेरिमेंटल डिजाइन है और है, इसमें चूंकि ये टॉपिक दिया हुआ है तो इसमें एक्सपेरिमेंटल तो हम यूज कर सकते हैं। We mention the experimental design, how we use DV और control the extraneous variable, tool and their justification जो पॉइंट बताया। इसके बाद में sample, its size and method of selections, population, size of the sample, method of sample selection and statistical technique. Significance of the study, what it, uh, what is the importance of the working on this problem taken for study, what contributions of the study will make in the field of education, who shall be benefited from the study. तो टॉपिक का सिग्निफिकेंस ऑफ द स्टडी हम इन पॉइंट के आधार पर निर्धारित कर सकते हैं। इसके बाद में रेफरेंसेस और बिब्लियोग्राफी, जो कि, अ, एक अपने आप में टॉपिक है, आगे चर्चा की जाएगी इसके बाद में। अनुसंधानकर्ता जब रिसर्च प्रपोजल तैयार करता है तो common mistake in proposal writing, वो उस प्रपोजल को लिखते समय कुछ कॉमन, अ, गलतियां कर देता है, मिस्टेक कर देता है, तो इन पॉइंट को उसको ध्यान में रखना चाहिए। अगर ये उसके दिमाग में है तो कम से कम वो गलती करके एक अच्छा रिसर्च प्रपोजल तैयार कर सकता है। Failure to provide the proper context to frame the research question. बिना रिसर्च, अ, जो अनुसंधान के प्रश्न हैं उनको बनाए जब वो रिसर्च प्रपोजल तैयार करता है तो वो रिसर्च प्रपोजल उसका सही डायरेक्शन में नहीं चलता है। Failure to delimit the boundary conditions for your research, जो रिसर्च का एरिया है अगर अनुसंधानकर्ता उसे डिलिमिट नहीं करेगा, एक बाउंड्री में नहीं बांधता है, तब भी जो है उसका रिसर्च प्रपोजल अच्छा नहीं बनेगा, क्योंकि रिसर्च प्रपोजल एक अच्छा तैयार कर लेंगे तो रिसर्च आगे बड़े सामान्य तरीके से पूरा किया जा सकता है सरलता के साथ में। Failure to cite landmark study, तो हमें इस पॉइंट पर भी ध्यान में रखना है। Failure to stay focused on the research questions, too long और टू शॉर्ट, बहुत ज़्यादा रिसर्च प्रपोजल बहुत लंबा भी नहीं होना चाहिए और बहुत छोटा भी नहीं होना चाहिए। इसके बाद में failing to follow the APA style, जब हम बिब्लियोग्राफी लिखते हैं तो उसमें अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन स्टाइल को ध्यान में रख करके हमें इस पार्ट को पूरा करना चाहिए, तो यहाँ पर कोई गलती नहीं हो, इस बात को ध्यान में रखना है। और स्लोपिंग राइटिंग, इसका बहुत ध्यान में रखना है। अगर इन पॉइंटों को हम ध्यान में रखते हैं तो एक हम अच्छा रिसर्च प्रपोजल तैयार कर सकते हैं। तो आज की इस क्लास में how to write a research proposal, इसके कुछ मुख्य बिंदुओं पर मेरे द्वारा चर्चा की गई है और मैं समझता हूं कि इस क्लास को देखने के बाद में जो हमारे नए रिसर्च स्कॉलर हैं वो जब रिसर्च प्रपोजल तैयार करेंगे तो ये क्लास उन्हें हेल्प देगी, मदद करेगी। Thank you.